बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज देखेंगे pole placement controller design method in control system. So पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Pole placement method is a controller design method in which you determine determine the places of the closed loop system. हम वो प्लेसेस ढूंढते हैं जहां हमने सिस्टम के क्लोज लूप के पोल्स को रखना होता है। Poles on the complex plane by setting a controller gain. तो जो भी हम कंट्रोलर डिज़ाइन कर रहे हैं उसके गेन को सेट करते हुए हम जो आपके सिस्टम के पोल्स हैं हम वो प्लेस करते हैं और फिर हम दो इक्वेशंस को कंपेयर कर जो हैं कंट्रोलर के गेन्स को निकालते हैं। शुरू करते हैं हम PID compensator design using pole placement. ये हमारे पास बेसिक फीडबैक जो ब्लॉक डायग्राम है ये में तकरीबन देखते हैं, जिसके अंदर हमारे पास जीसी फॉर कंट्रोलर और कंपनसेटर और जीपी फॉर प्लांट। ये GP GP mean this is this block diagram has some transfer function and this block diagram has also some transfer function. तो इसमें भी एक ट्रांसफ़र फंक्शन है, इसमें भी एक ट्रांसफ़र फंक्शन है। इसके अंदर कंट्रोलर जो हम डिज़ाइन कर रहे हैं और ये ट्रांसफ़र फंक्शन जो हमें गिवन होगा। अच्छा, फिर अगर हम ये देखें कि हमारा इसका टोटल का ट्रांसफ़र फंक्शन क्या बनेगा, इस सिस्टम का टोटल ट्रांसफ़र फंक्शन हमारा Y of S over R of S is equal to G C G P over one plus G K H. अगर आप जी सी को के कह लें तो G K H over one plus G K H हमारा सेम फार्मूला लगेगा। लेकिन अगर जी सी हम देखें तो उसमें एक ट्रांसफ़र फंक्शन है और हर ट्रांसफ़र फंक्शन का एक नोमिनेटर है और एक डिनोमिनेटर है। तो मैंने इसे nominator of controller denominator of controller कह दिया और इस प्लांट को नोमिनेटर फॉर प्लांट और डिनोमिनेटर फॉर प्लांट, यानी इसका एक नोमिनेटर होगा और इसका एक डिनोमिनेटर होगा। ठीक है, तो आप इसको हम बेसिकली ये जो मैं इक्वेशन लिख रहा हूँ इसको मैं सिंप्लीफाई करने के लिए वन जो हम करेक्टरिस्टिक इक्वेशन लेते हैं हमें ये पूरा सॉल्व करना पड़ता है। तो अगर मैं एक ही बार इसको सॉल्व कर लूँ तो मेरे पास एक करेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ जाएगी जिसमें मैं इजीली अगर वैल्यूज़ पुट कर दूँ transfer function, given transfer function और कंट्रोलर की, तो मैं आसानी के साथ उसके जो है ट्रांसफ़र फंक्शन वो फाइंड कर सकता हूँ और करेक्टरिस्टिक इक्वेशन जिसके ऊपर मैंने वर्क करना होता है वो फाइंड कर सकता हूँ। अब देखें जीसी का भी है, उसका एक।
होगा इसी तरह प्लांट होगा। और ये एक फार्मूला है जो मैंने इसको कन्वर्ट किया है। मैंने इनकी वैल्यूज़ पुट करने फीडबैक, ठीक है। तो मेरे पास ये D C N P over D P divide by one plus G K H, यानी ये मैंने वैल्यूज़ पुट कर दी हैं। अच्छा, ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये मैंने मल्टीप्लाई कर दिया और नीचे भी आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अगर इस तरफ आएँ तो D C D P multiply होता है वन से, अगर मैं इसका एलसीएम लेके सॉल्व करूं तो मेरे पास ये टर्म बनती है। अब एलसीएम के नीचे जो है डी सी डी पी और ऊपर भी अगर बटा से ऊपर देखें तो डी सी डी पी है, तो इन दोनों को मैं आपस में कैंसिल कर दूंगा। जब कैंसिल करूंगा तो फाइनल जो मेरे पास ट्रांसफ़र फंक्शन बचेगा वो Y of S over R of S is equal to N C N P over D C D P plus N C N P. अब ये मेरे पास जो है denominator of both controller and plant plus numerator of both controller plus plant. अगर मैं सिर्फ सिंपल ये मल्टीप्लाई आपस में करूं, डिनोमिनेटर दोनों के आपस में मल्टीप्लाई कर दूं प्लस नोमिनेटर दोनों के मल्टीप्लाई कर दूं, उसको सॉल्व करूं, तो मेरे पास ये करेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ जाएगी। अब इसमें कंडीशंस क्या हैं pole Placement के लिए? पोल जो मुझे गिवन है transfer function, poles with suitable location will not be disturbed. अगर तो मेरे पास फॉर एग्जांपल प्लांट में एस प्लस टेन है, एस प्लस इलेवन है, तो मैं एस प्लस टेन और एस प्लस इलेवन को अपनी जगह पे रहने दूंगा। अगर वो पोल्स राइट हैंड साइड पे हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि उनकी जो वो है प्लेस है उन्हें मैं चेंज करूं। लेकिन जो मेरे पास पहले से पोल अगर सूटेबल पोजीशन पे पड़े हुए हैं लेफ़्ट हैंड प्लेन पे और उनसे मेरा सिस्टम का रिस्पॉन्स भी अच्छा है, तो मुझे उन्हें डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है। Pair of complex pole can be added in left hand for better transition. हम जो कम्प्लेक्स पोल्स हैं उनको भी मतलब two plus minus J three इस तरह हम उसमें ऐड कर सकते हैं। नम हमें हमने उन्हें बहुत ज़्यादा दूर प्लेस नहीं करना। फॉर एग्जांपल अगर ये मेरे पास लेफ़्ट हैंड प्लेन है तो मैं इससे बहुत ही ज़्यादा मतलब टू थाउजेंड पे ना ले जाऊँ, वन थाउजेंड पे ना ले जाऊँ, वन हंड्रेड पे अपना जो पोल प्लेस करूँ वहाँ पे मैं अपना पोल प्लेस ना करूँ। अब आते हैं, अब हम आते हैं एग्जाम्पल की तरफ। एक क्वेश्चन है, एग्जाम्पल गिवन है, design a PID controller for GC, यानी यहाँ पे एक कंट्रोलर है उसे हमने डिज़ाइन करना है और वो कंट्रोलर क्या है, P I N D full controller है, प्रोपोर्शनल इंटीग्रल और डेरिवेटिव का। By pole Placement pole placement की जो मेथड यूज़ करते हुए इस transfer function, given transfer function का मैंने पीआईडी कंट्रोलर यूज़ करना है, फाइंड करना है which has a settling time of point one second, overshoot of five percent and no steady state error for a step input. देखो इसमें सबसे पहले जो मेरा स्टेप वन है उसमें हम क्या करेंगे कि हम सबसे पहले डिज़ायर पोल निकालेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं इन इस गिवन क्राइटेरिया के ऊपर जो रिक्वायरमेंट्स है मेरी, इनके मुताबिक मैं अपने डिज़ायर पोल निकालूंगा। अगर सेकंड ऑर्डर सिस्टम आपको याद हो तो हम उसके अंदर एक जनरल फॉर्म लिखते हैं, omega n square over S square plus two zeta omega n S plus omega n square. ये एक जनरल फॉर्म है फॉर सेकंड ऑर्डर सिस्टम। अगर हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, इस करेक्टरिस्टिक इक्वेशन को बाई क्वाड्रेटिक फार्मूला सॉल्व करें तो मेरे पास जो पोल्स आएंगे वो कुछ इस तरह होंगे, minus zeta omega n plus minus j omega n under root one minus zeta square. तो अगर इसके अंदर मैं जीटा और ओमेगा एन की वैल्यूज़ डालूँ तो मेरे पास कुछ some time two plus minus j three के तौर पे थ्री प्लस माइनस जे, इस तरह के कुछ पोल्स आएंगे। हो सकता है कि अगर जीटा मेरा सिफर हो। अच्छा, अब ये ऐसी जनरल फॉर्म है कि इसके अंदर मैं zeta less than zero, zeta equal to zero, in between zero and one put करूं तो मेरे पास वो चार से पांच केसेस आते हैं जो हमने under damp, over damp, real damp और क्रिटिकल में हमने पढ़े थे, तो वो भी इसी से बेसिकली। तो अगर मैं अपने पोल्स निकालना चाहता हूँ तो मुझे ओमेगा एन और जीटा की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो वो कहाँ से पता चलेगी, मुझे कुछ फार्मूलाज गिवन है। ये सेकंड ऑर्डर को ही हम सोल्व करते हुए ये फार्मूलाज जो निकालते हैं, जो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। ये अगर मैंने जीटा निकालना है natural log square percent overshoot pi square minus natural log percent overshoot. अब परसेंट ओवरशूट मुझे यहाँ पे गिवन है, वो है फाइव परसेंट, तो मैं यहाँ पुट करूँगा natural log square five percent divide by three point one four square और नेचुरल लॉग फाइव परसेंट का स्क्वायर, तो आपका अगर सॉल्व करेंगे तो पॉइंट सिक्स नाइन आएगी आपके पास वैल्यू। इसी तरह अगर मैंने ओमेगा एन को निकालना है तो मुझे सेटलिंग टाइम गिवन है, सेटलिंग टाइम गिवन है और इसका जो फार्मूला है four divide by omega n zeta, zeta मैंने निकाल लिया, टी एस मेरे पास है, फोर भी कांस्टेंट है, तो आप ओमेगा एन की वैल्यू निकाल सकते हैं और ओमेगा एन आपके पास आएगा 57.97 रेडियन पर सेकेंड। अब देखिए आपके पास जीटा भी है और ओमेगा एन भी है। अब इस जनरल फार्मूला के अंदर इस जो रूट्स हैं इनके अंदर मैं अगर ये वैल्यूज़ पुट करूं यहाँ पर, so our desired poles are by general equation minus omega n zeta plus minus j omega n under root one minus zeta square. ठीक है, ये जनरल इक्वेशन सेकंड ऑर्डर से आई है ये वाली, और इसके अंदर मैंने ओमेगा एन और जीटा की वैल्यू पुट की और मेरे पास जो पोल्स आएंगे डिज़ायर्ड वैल्यू, ये जो पोल्स हैं मुझे ये वाले जो क्राइटेरिया है इसको फुलफिल करेगा, यानी मेरी इन रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक मेरे ये पोल्स आए हैं। मैं अगर ये पोल्स लूँगा तो मेरा overshoot less than five percent होगा, मेरा सेटलिंग टाइम वन परसेंट होगा, और वो इन फार्मूला से आए हैं। ठीक है, अच्छा, it means we have two poles at minus forty plus minus plus forty two j और माइनस फोर्टी टू जे के ऊपर। और अगर मैं इसको फर्दर सॉल्व करूँ इस इक्वेशन को, S plus forty plus minus j forty two, तो ये मेरे पास दो हैं, मेरे पास दो पोल्स हैं। अगर इसको मैं सॉल्व करूँ इक्वेशन को तो मेरे पास जो इक्वेशन बनेगी वो ये बनेगी, क्वाड्रेटिक जो इक्वेशन बनेगी मेरी एस ऑर्डर में, वो ये equation S square plus eighty S plus thirty three six four. तो इसको मैंने सॉल्व किया, तो इसको हमने सॉल्व किया। तो पहला काम इसमें हमने क्या किया कि हमने अपने डिज़ायर्ड पोल निकाल लिए कि हमने कौन से पोल उसमें प्लेस करने हैं। तो वो मैंने दो पोल मेरे पास आ गए कि मैं forty plus minus forty two j pole करूँगा। हाँ, अगर आपको ये क्राइटेरिया गिवन नहीं है और ये आपको गिवन क्वेश्चन में नहीं बताया गया और आपको सिर्फ यही कहा गया design of PID controller for GC by pole placement, तो आप अपनी मर्ज़ी से पोल को प्लेस कर सकते हैं। मतलब अगर यहाँ पे और टू पोल है तो आप अपनी मर्ज़ी से three and four, six and seven कोई भी पोल इसमें प्लेस कर सकते हैं, लेकिन वो इन कंडीशंस के मुताबिक हो जो हमसे पढ़ के गए हैं, पोल विद सूटेबल कंडीशंस। और पेयर आपने राइट साइड पे पोल चूज़ नहीं करना, कम्प्लेक्स पे आप चूज़ कर सकते हैं, जिस तरह हमने यहाँ पे कम्प्लेक्स चूज़ किया है, ठीक है। और इसी तरह आप आ, पोल आपके बहुत ज़्यादा ओरिजिन से बहुत ज़्यादा दूर ना हो या इमेजनरी एक्सिस से बहुत ज़्यादा दूर ना हो। अच्छा, तो पहला काम जो डिज़ायर्ड पोल थे वो मेरे पास आ गए। अब दूसरा जो काम हम करेंगे कि हमें जो गिवन है हमारा ट्रांसफ़र फंक्शन जो गिवन है क्वेश्चन के अंदर, और जो हमें, हमने कंट्रोलर निकालना है उस कंट्रोलर को हमने एज it is लिख देना है। अगर पीआईडी कंट्रोलर की बात करूँ तो पीआईडी कंट्रोलर को हम इस तरह लिख सकते हैं, K D S square plus K P S plus K I over S, ये एस है, एट नहीं है, और ये मेरा जी सी गिवन है और ये मेरा जी पी मुझे गिवन है, और इन दोनों का एक का नोमिनेटर भी है, डिनोमिनेटर भी है, इसका भी नोमिनेटर है, डिनोमिनेटर है। अब जो इक्वेशन मैंने पीछे करेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकाली थी, now given system with PID controller by equation H, जो इक्वेशन मैंने करेक्टरिस्टिक इक्वेशन की निकाली थी वो मैं इसके थ्रू भी अपनी निकाल सकता हूँ। अच्छा, अगर मैं इन दोनों कंट्रोलर को और इसको मल्टीप्लाई करूँ और इसका फीडबैक लूँ तो मेरे पास जो इक्वेशन बनेगी वो इक्वेशन क्या बनेगी, characteristic equation S into S plus one S plus two K D S square plus K P S plus K, और इसको मैं फर्दर सॉल्व करूँगा तो मेरे पास ये इक्वेशन बनेगी, और इसे फर्दर मैं एस की फॉर्म में लिखूँगा S cube plus three plus K D S square plus two plus K P S plus K I, क्योंकि अगर यहाँ पे देखें तो ये एस स्क्वायर और ये एस स्क्वायर और इसी तरह टू एस और ये के पी एस, तो हम कांस्टेंट अलग कर लेंगे, एस साथ अलग हो जाएगा, plus K I as it is आ जाएगा, ये कांस्टेंट है। इस इक्वेशन को मैं नाम देता हूँ आई की, ठीक है। अब देखें कि मैंने जो पोल्स डिज़ायर पोल मैंने प्लेस किए थे और इसका जो ऑर्डर था, अब ये मेरे, अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूं तो मेरी ये इक्वेशन बनती है, लेकिन ये तो सेकंड ऑर्डर है। अगर मैं इसको इस इक्वेशन से कंपेयर करूं तो ये तो कंपेयर नहीं हो सकता, तो मुझे एक पोल की तरफ से ऐड करना पड़ा है और वो आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं। मतलब मैंने अब थ्री पे ऐड की है, S is equal to minus three, तो आप इसे फिफ्टीन पे, ट्वेंटी पे, यानी फोर्टी के अंदर, फोर्टी और ज़ीरो जो ओरिजिनल पोल है इनके अंदर अंदर लेते हैं। मैंने इसको थर्ड ऑर्डर बनाने के लिए एक पोल प्लेस कर दिया और इसको फर्दर सॉल्व किया। पहले आपने इसको सॉल्व करना है, ये आप पोल्स हैं तो इसका मतलब ये S forty plus minus forty two J है, सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास आएगी, या इसको अगर आप क्वाड्रेटिक फार्मूला से सॉल्व करेंगे तो आपके पास ये पोल्स आएंगे। अच्छा, इसको मैंने अब एस प्लस थ्री जो इसको मैंने क्यूब, क्यूबिक फॉर्म में लाने के लिए इस इक्वेशन को, क्योंकि ये मैंने डिज़ायर पोल मेरे थे ये थे, ओरिजिनल इक्वेशन मेरी ये है मेरे सिस्टम की पीआईडी के साथ, ये मुझे गिवन है, ये मेरा पीआईडी है, उसके साथ मुझे ये गिवन है। मैंने जो पोल्स डिज़ायर अपने क्राइटेरिया के मुताबिक फिल किए हैं वो ये हैं, लेकिन वो सेकंड ऑर्डर इक्वेशन है, मैंने थर्ड ऑर्डर बनाने के लिए फर्दर एक और पोल ऐड की है और इस इक्वेशन आपके पास ये इक्वेशन ये आ जाएगी, ठीक है। इसको फर्दर आपने इसे सॉल्व किया और आपके पास इस इक्वेशन का एस स्क्वायर और एस, एस और एस स्क्वायर आप आपस में प्लस हो जाएंगे, एस और एस आपस में प्लस हो जाएंगे और कांस्टेंट आपका। अब हम आई और जे को कंपेयर करेंगे कोफिशिएंट एस स्क्वायर का, इसका जो थ्री प्लस के डी है वो मेरा यहाँ पे एटी थ्री के इक्वल है, और इसी तरह टू प्लस के पी इसके कोफिशिएंट 3604 के इक्वल है और ये मेरा इस के आई के इक्वल है। तो यहाँ से आपके पास के पी, के आई और के डी की वैल्यूज़ आ जाएंगी। अगर आप कंपेयर करेंगे, एस स्क्वायर की टर्म को मैं कंपेयर करूँगा, मेरे पास के डी एटी आएगा, टू प्लस के पी मेरे पास आएगा 3602 और के आई मेरे पास ये वैल्यू आई। अब इन वैल्यूज़ को मैंने अपने पी I D controller में जो कि मुझे यहाँ पे गिवन था इस फॉर्म में, वो मैंने यहाँ पे इसमें वैल्यूज़ कर दी। तो ये मेरा फाइनल पीआईडी कंट्रोलर आ गया, ऑल गेन्स के पी के आई एंड के डी। उसको मैंने अपने ओरिजिनल ट्रांसफ़र फंक्शन में डाला। ये मेरा ओरिजिनल था, ये मेरा के पी जो मैंने डिज़ाइन किया पीआईडी। अब इसको मैं फीडबैक करूँगा और इसका जो फाइनल ट्रांसफ़र फंक्शन बनेगा G one plus G K H, वो मेरा ये फाइनल ट्रांसफ़र फंक्शन बनेगा। अगर आप इसका स्टेप लें ओरिजिनल मैट लैब के ऊपर, ये मुझे गिवन है ना, अगर हम इसका स्टेप लें और आफ्टर डिज़ाइनिंग का कंट्रोलर इसका स्टेप लें तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस होगा, ठीक है। तो ये आप इसको मैट लैब के ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं। तो फाइनली हमने pole Placement के ज़रिए अपना एक कंट्रोलर डिज़ाइन किया जो कि मुझे यहाँ पे गिवन था, ठीक है। मैंने कंट्रोलर डिज़ाइन किया था पी आई एंड डी। आप पी डी, पी आई और के पी अलग-अलग भी डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने फुल कंट्रोलर डिज़ाइन किया बाय pole Placement। कोई क्वेश्चन हो तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो मैं इंशाल्लाह उसकी भी वीडियो अपलोड कर दूँगा। तो जो स्टे होम, खुश रहें, आबाद रहें। अस्सलाम वालेकुम।